जो तनख्वाह छोड़े से आती। फिर हम ना आते हुए आते हुए इस ट्रॉली से आए थे। अगर वीडियो मिलेगी तो उसका लिंक मैं ज़रूर आपको डिस्क्रिप्शन में। भाई अभी घूमते घूमते हम पहुंच चुके हैं ऊपर स्टेशन, जहां से पैदल यात्रा मार्ग स्टार्ट है shri hemkund sahib के लिए। सीधा उस वाले रास्ते पे पहुंच सकते थे। तो देखिए नीचे अभी पुराना रास्ता बचा हुआ है। और फिर ले कितना प्यारा लग रहा है भाई। <laughs> पर नींद। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आपका स्वागत है मेरे गांव पुलना विलेज से। तो अभी मैं जस्ट आया हूँ जंगल पे अपने गाय माता को लगाने के लिए। धूप अभी काफ़ी ऊपर है, इसलिए हम जाएंगे सीधे किचन में और आग सेकेंगे कुछ देर तक और नाश्ता वगैरह करेंगे। ऑलमोस्ट दस बज चुके हैं, एक डेढ़ घंटा और है, डेढ़ घंटा मान के चलो धूप आने के लिए। और अंदर देखते हैं कौन है। ये देखो भाई, अंदर है अपनी बिल्लियाँ बैठी हुई है और आग भी बुझ चुकी है, बट उनको गर्मी लग रही होगी, अभी आग जलाएंगे इनके लिए। ये देखो भाई, चिपक चिपक के सो रखे इसे, थोड़ा सा गर्म है अभी, कोयले हल्के हल्के हैं। और ये देखो चू तो जी आग भी जल चुकी है हमारी और बिल्लियाँ भी खुश होगी भाई। गर्मा गरम गर्मा गरम, क्यों क्यों मिशु? अब इसको तो ज़्यादा ही गर्मी लग गई, अब उधर जा रहा हूँ आग के पास, पहले यहीं पे बैठा हुआ था। तो मम्मी भी अभी जस्ट आई है और लकड़ियाँ लेकर के जंगल से, मैं गाय लगा करके आया। तो कुछ ना कुछ काम सबका होता है। चिड़िया तो खा रही है भाई बिल्लियों का खाना थाली में रखा हुआ है, प्यारी चिड़िया देखो। तो जी धूप भी आ चुकी है ऑलमोस्ट, और पता नहीं आज ना और भी ज़्यादा धुंधला धुंधला सा नज़र आ रहा है, मतलब चारों तरफ पहाड़ियों के। इसलिए मैं आजकल ड्रोन नहीं उड़ा रहा हूँ क्योंकि ऊपर से और ज़्यादा धुंधला लगता है। धुंधला धुंधला आपको भी दिख रहा होगा, देखो कहीं ना कहीं पहाड़ जले होंगे ना। इधर देखिए, इधर पूरा धुंधला दिख रहा है। तो ऐसे में भाई मज़ा ही नहीं आता पहाड़ियों को देखने का, क्लियर नहीं दिखती। बस एक दिन की बारिश की बात है, उसके बाद और साफ़ और क्लियर दिखना हमें शुरू हो जाएगा। और भाई ग्रीनरी में ही अपना गांव प्यारा दिखता है। आजकल तो उतना मतलब सूखा सूखा सा लग रहा है, पूरी पहाड़ियाँ तो और अजीब सा लग रहा है। देखो चुनू ये भी घूमे जा रहे हैं भाई, धूप लगते ही ना ये मतलब खुल जाते हैं एकदम शरीर इनका, ठंड नहीं पड़ती है ना इस वजह से। तो भाई इनका सुबह से हो रहा है तीसरी बार खाना, तीसरी बार खाना खा रहे हैं, चार पाँच छः बार खाना खाएंगे रात तक। क्यों क्यों मिशु? फिर खेलने जाएंगे, फिर गायब हो जाएंगे। तो भाई आज एक छोटा सा विजिट कर लेते हैं अपने गांव की ओर, घुमाते हैं आपको। शेरू कहाँ घूम रहा, क्या हुआ?
<laughs> चलते हैं घूमने के लिए, आगे आगे घूमते हैं। देखो कुछ ऐसा माहौल हो रखा है और अपनी पुरानी गलियां जो कि सेम टू सेम ऐसे की ऐसी है, no change no change no change. तो कुछ ऐसा है। और ये रॉक्सी है जो कि केशव की डॉग है, पर गांव में ही रहती है। उसे ना वहाँ अकेले डर लगता है क्योंकि पिछली बार कुछ बच्चों को भालू उठा के ले गया था, कुछ बाघ, इसके बच्चे को नहीं, दूसरे जो बच्चे थे कुत्तों के, तो वहाँ डर रहता है। ये अकेला रहेगा वहाँ तो उसको डर लगेगा क्योंकि डॉग्स बाहर ही रहना पसंद करते हैं, घर के अंदर तो रख नहीं सकते, फिर ये परेशान करेंगे, बाहर रखेंगे तो भालू का डर है। देख तो इसको यहाँ पे बहुत सारे दोस्त मिल जाते हैं। शेरू भी, शेरू का घर भी वैसे कोतकुरा धार पे है, लेकिन ये इधर ही रहते हैं। पहले ये ऐसा उठा हुआ नहीं था, ये जो मलबा आया 2013 में उसके बाद ऐसे का ऐसा ही है। पहले ये प्लेन रास्ता था, नीचे ही नीचे से रास्ता था, तो कुछ ऐसे करके ऊपर जाते थे। स्टेज भी था, केशव का पुराना वाला घर, ये केशव का पुराना वाला घर था जो कि उधर का सिक्सटी परसेंट हिस्सा चल गया था, बाकी यही है बचा हुआ है, यहाँ पे कोई नहीं रहता, अब केशव उधर रहता है। और एक घर यहाँ पे था भाई, यहाँ पे गेट था बढ़िया सा अंदर, वो मलबा उठाया नहीं और घर पूरा तहस नहस है, तो इसके बाद से कोई नहीं रहता यहाँ पे। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी थी अंदर घर थे, रूम्स वगैरह थे, वो सारे मलबे ने ख़त्म कर दिया। ये देखो भाई कितना प्यारा डॉगी है, छोटा सा है, दो ढाई महीने का होगा ज़्यादा से ज़्यादा, या एक डेढ़ महीने। अब ये देखिए, अब ये कमरे भी खुलने लग गए हैं, ऐसे सामान रखने के लिए, घोड़े कच्चे रखने के लिए। पुराने जो घर थे तो लोग इनका यूज़ कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। तो यहाँ पे भी गेट हुआ करता था अंदर के लिए, पूरा घर था, इधर इधर भी घर थे, खेती थी और उधर स्टेज था बहुत बड़ा। तो देखिए कुछ ऐसा माहौल हो रखा है यहाँ पे। और मधुमक्खी के छत्ते भी ना काफ़ी लोगों ने, हमारे भी हैं। और यहाँ पे देखो कुछ ऐसे करके लगा रखे इनके, अभी तो नहीं होंगे, एक ही छत्ते में दिख रहे हैं मेरे को, एक दो मधुमक्खियाँ बाहर आ रही है जा रही है। और जो अपनी गाय रहती है जो घर पे रहती है ना, उसको वहीं पे बाहर बाड़े पे बांध देते हैं हम, और साथ में उसका बच्चा भी होगा इधर कहीं, दिख नहीं रहे झाड़ियों में। तो इनको तो घर ही पे घास वगैरह सब कुछ देना होता है उनको, चारा। बाकी यहाँ पे पहले भाई हरा भरा ग्रीनरी खेत थी और उधर से नदी की दो धाराएं बहती थी और नदी थोड़ा उधर बहती थी और नदी के पार भी जाने का पुल का रास्ता था। अब सब कुछ चेंज हो गया है 2013 का, धीरे धीरे बना रहे हैं लोग, यहाँ पे भी बना रहे हैं। ये देखिए एक घर यहाँ पे बनाया हुआ, एक इधर, मतलब धीरे धीरे बन रहा है। और यहाँ पे मंदिर भी देखो बन गया है। अंशुल का कॉल आया था, देखो अंशुल भी उधर शिफ्ट हो गया, पहले हमारे सामने था। ये देखो अपने घर में उसका घर देखो क्या गया, छत पे धूप सेक रहा है। <laughs> ये देखो भाई, वो सोच रहा है वो दिखेगा नहीं, अब पेड़ों के पीछे से भी दिख रहा है। यहीं पे कालू और वो जो जो रहते हैं वहाँ पे भाई। ऊपर ऊपर भी आधा गांव शिफ्ट हो गया, आधा इधर आधा कुतकुराधार, और यहाँ कुछ फैमिलीज बची हुई है। पहले नदी पार जाने का रास्ता यहाँ से था, कोई यहाँ पे दो तीन घर थे, ठीक है, यहाँ से ऐसे करके रास्ता होता था, इधर से इधर से इधर से, और फिर यहाँ से आगे से पूरा रास्ता होता था, जंगल के बीच वाला रास्ता। घर थे, दुकानें थे, और जंगल के बीच वाला रास्ता सीधा जाता था, और दो धाराएं बहती थी जहाँ पे लोग कपड़े धोते थे, बर्तन धोते थे, पानी लाते थे पीने का, और नदी उस साइड होती थी। अब पूरा हरा भरा रहता था। अब देखिए पूरा खुला हो गया यहाँ पे। कल के दिन जो अपना चुन्नू चुन्नू थी उसको हमने इधर ही पास में दफनाया। रेत थी वहाँ पे तो अच्छे से रखा हुआ है भाई। देखो उधर जो पेड़ है उसके आसपास कहीं पे हमने दफनाया हुआ है वहाँ पे। और यहाँ पे तो भाई पिछले तीन चार सालों से तो बहुत डॉग्स ने जन्म दे दिया बच्चों को। इसके अंदर आ जाते हैं जो स्ट्रे डॉग रहते हैं जिनको हम जानते नहीं हैं। जैसे ये डॉग पहली बार आई है, हमने फर्स्ट टाइम ही देखा है। और कल एक और जो डॉग का बच्चा था ना, वो पांडुकेश्वर से आगे गांव विनायक चट्टी है, तो वहाँ पे किसी ने अडॉप्ट कर लिया। उनका thank you so much. Adopt करे तो अच्छी बात है, अच्छे घर में जाए तो अच्छा लगता है। देखो अब अभी तो ये भी शायद बुक हो रखा होगा मे बी, है ना। खैर दो बच्चे हुए हैं, दो तो घर घर जा चुके हैं, टोटल चार बच्चे थे। बट इनकी सेहत बहुत अच्छी है, देखो कैसे फुटबॉल जैसे लग रहे हैं। पर ना डर इनके साथ यही है, खुले आम घूम रहे हैं, और खच्चर क्या होता है कि पिचका देते हैं इनको, है ना, पिचका देते हैं। हम्म, देखो कितना प्यारा लग रहा है। शू डर भी नहीं रहा भाई इसको देख कर ही, उसकी नज़र सिर्फ उधर ही है। अब वो इधर घूमने आ गया, ओ उसको तो मज़ा आ रहा है घूमने में। <laughs> मिशू चाहिए चाहिए। तो जी अब खाने का टाइम हो गया, और बहुत टाइम बाद ना मतलब आलू थेचड़ा, आलू थेचड़ा खा रहा हूँ। मुझे बहुत अच्छी लगती है आलू की ये वाला साग। यार शाम का समय है और बड़े दिनों बाद हम जो है घूमने जा रहे हैं। तो आज पता नहीं क्या हो गया भाई, हवाएं चल रही है ठंडी ठंडी। हवाएं ना चले तो कोई दिक्कत नहीं है, जब चलती है तो देखो धूप भी लगभग ऑलमोस्ट जा चुकी है, आधे घंटे में चल जाएगी। तो भाई जो जानवरों का भी ना घर आने का समय हो जाता है शाम के टाइम पे, एक एक करके वो आते रहते हैं। ये देखो इतनी भीड़ कर रखी इन्होंने। कभी कभी गलती से ना इनसे पत्थर भी गिर जाते हैं क्योंकि खेलते रहते हैं, ये देखो डर भी लगता है। ये देखो, ये देखो।
एक ये बिल्ली है, पता नहीं किसकी है, बड़ी बड़ी। भाई अपने टाइगर पे तो अब जंग ही लगेगा मेरे को लग रहा, क्योंकि बड़े दिनों से मैंने चलाई नहीं है, न्यू ईयर से नहीं चलाई भाई। जबकि न्यू ईयर में ये था कि इसको खूब घुमाऊंगा। चलो कोई नहीं, टाइम आएगा तब ज़रूर घुमाएंगे। अभी ठंडा भी लग रहा है, ठंड में बिल्कुल दिल नहीं करता भाई बाइक में कहीं भी जाने का। पहले ना कोतकुरा धार के नीचे से रास्ता हुआ करता था, मतलब उधर से ना पुराना वाला रास्ता, एक दिन मैंने ड्रोन शूट दिखाया था वहाँ, तो ये रास्ता ऐसे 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 करके था, यहाँ से सीधा उस वाले रास्ते पे पहुँच सकते थे। तो देखिए नीचे अभी पुराना रास्ता बचा हुआ है और फिर वहाँ नीचे से पैदल होता था। अब देखिए भाई कितना ख़तरनाक हो रहा, हर साल यहाँ पे डैमेज डैमेज बढ़ता जा रहा है इतने। बाकी यहाँ से govind ghat दिखता था। पहले मैं क्या सोचता था कि दुनिया इतनी ही होती है, गांव से govind ghat और पहाड़ के पीछे जोशीमठ, इतनी ही दुनिया है बोल करके, इतने ही लोग रहते हैं इस दुनिया में। भाई देखिए धूप भी जा चुकी है, सिर्फ तीन पहाड़ियों पे दिख रही है धूप। सुबह भी ऐसे ही दिखती है, इस साइड, इस साइड से और उस साइड को जाती है। आगे कुछ माहौल ऐसा है अभी गांव के। देखो सारे घोड़े खच्चर आ रही है, सारे घोड़े खच्चर जो है ना कृष्णा चौहान के हैं। ये देखो घोड़ा छोटा छोटा। बहुत लोगों को पता नहीं होगा, जो भरत भाई है जो अभी ना भ्यूंडार गांव में रहते हैं, पहले उनकी दुकान पुलना गांव में ही थी। ये देखे यहाँ पे उनकी दुकान थी। खैर सड़क पैदल वाली सड़क थोड़ा नीचे से थी, तो उनकी दुकान यहाँ पे होती थी। तो भाई उन्होंने भी काफ़ी सेवा करी, बचपन से मैं उनको देख रहा हूँ। पहले हम किटकैट और सेंटर फ्रेश वगैरह यहाँ पे बहुत खाया करते थे। मुझे तो मालूम भी नहीं था कि जो भरत भाई है वो मतलब वो बिलोंग करते हैं नेपाल से, क्योंकि बहुत समय से हमने अपना बचपन से मतलब पैदा होने से पहले ही वो यहाँ रहते हैं, यहाँ काम करते हैं, उनको यही पसंद है। कभी-कभी जाते हैं और साल दो साल में अपने घर गांव जाते हैं। तो भाई उन्होंने सेवा करी। और जब 2013 में आपदा आई थी ना, जब सब लोग भाई हमारे गांव के लोग सब इधर आ गए थे ऊपर ऊपर रहने के लिए, एक, एक दो दुकानें मुश्किल से भरत भाई की और कहीं की, तो उन्होंने काफ़ी सेवा करी है। दो चार दिन फ्री में जो खाना था, जो कोल्ड ड्रिंक था, जो पानी था, सब कुछ खिलाया पिलाया। जो फंसे हुए भी थे, जो यात्री फंसे हुए भी थे ना, जैसे जो यात्रा के लिए आए थे shri hemkund sahib yatra के लिए, तो उनकी भी सेवा करी। तो उनका सेवा यार कोई भूल नहीं सकता गाँव के लोग। तो सैल्यूट है ऐसे लोगों का, बहुत अच्छा लगता है। और भाई उनके साथ ट्रेजेडी क्या हो गई थी ना, तो जब वो यहाँ पे दुकान थी 2013 आपदा में, तो ऊपर से ना रात में एक बार पत्थर गिरा ऊपर पहाड़ी से और सीधा जहाँ पे वो सो रखे थे अंदर, तो मतलब वहाँ से वो पत्थर गिरते हुए सीधा उनके पेट में या कहीं बॉडी पे लगा, तो काफ़ी मतलब वो इंजरी आ चुकी थी उनको भाई। इंजरी आई जिसकी वजह से उनको डायरेक्ट हेलीकॉप्टर से सीधा जॉली ग्रांट, शायद देहरादून जॉली ग्रांट कहीं ट्रीटमेंट के लिए, और दवाएं काम आई, वो ठीक हो गए थे सही सलामत, अब तो ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी यहाँ पे कैरम भी खेलते हैं।
भाई अभी घूमते घूमते हम पहुंच चुके हैं ऊपर स्टेशन, जहां से पैदल यात्रा मार्ग स्टार्ट है shri hemkund sahib के लिए। तो देखिए भाई यहाँ पे ना अभी क्या इंटरलॉक सिस्टम वाले जो भी लग रहे हैं ना यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे पूरा पार्किंग बनेगा, मतलब यहीं से रोटेट होगी गाड़ियाँ। पार्किंग तो मैं कह नहीं सकता भाई, सब यहीं पे पार्क करने लग जाए तो दिक्कत हो सकती है, बट ये नहीं पता कि भाई आगे रोड का कार्य कब शुरू होगा पुलना गांव से भ्यूंडार गांव तक। जब भी हो जल्दी हो, हम तो यही उम्मीद करते हैं, क्योंकि भाई दिल करता है कि हम वहीं रहें भ्यूंडार गांव में, वहाँ सुकून है। पुलना गांव में भी मज़ा आता है, बट वहाँ पे ये है कि सब लोग आसपास रहेंगे, घर आसपास रहेंगे, ज़्यादा दूर दूर पे नहीं रहेंगे तो और अच्छा लगेगा। तो भाई कुछ ऐसा सिस्टम है। और सामने था कंपनी का काम, मैंने एक दिन पहले ही बताया था। यहाँ से देखिए जो सुरंग है, सुरंग का भी काम होता है। अगर शायद कंपनी होती तो भाई बहुत कुछ हो पाता, पूरे गांव का अच्छा प्लेन एरिया हो जाता, कंपनी वाले भी कुछ हेल्प करते गांव वालों की, और गांव मतलब एक अच्छा बन जाता है। यहाँ पे चेक डैम भी बन जाता है, यहाँ से लेकर चेक डैम बनना चाहिए ऊपर से लेकर सीधा नीचे तक, इधर तक चेक डैम बन जाएगा एक, तो भाई हेल्पफुल होगा पूरे गांव के लिए, तो अच्छा रहेगा। पता नहीं यहाँ पे ना आपको ये ट्रॉली दिख रही होगी, ये यहाँ से लेकर के और सीधा नदी के पार तक। जब रास्ता नहीं था ना, एक बार लास्ट ईयर हम गए थे पानी को थोड़ा ठीक करने, क्योंकि पानी की पाइपलाइन वहाँ से ख़राब हो गई थी जो तनख्वाह छोड़े से आती। फिर हम ना आते हुए आते हुए इस ट्रॉली से आए थे। अगर वीडियो मिलेगी तो उसका लिंक मैं ज़रूर आपको डिस्क्रिप्शन में डाल के रखूँगा। तो भाई वहाँ से ट्रॉली में आए थे, नदी क्रॉस करी थी, मज़ा आया था। तो भाई अभी छः बज चुके हैं, मम्मी तो अभी आई नहीं है, तो मैं खुद ही आग जला रहा हूँ यहाँ पे। देखो जल जाएगी लकड़ियाँ, पहले हल्की हल्की लकड़ियाँ डालनी होती है, फिर ये जल जाएगी, उसके बाद हम थोड़ी और लकड़ियाँ डाल लेते हैं। बस ये जल जाए। अभी बिल्लियाँ भी आ जाएगी, उनको भी ठंड लग जाएगी, अभी तो खेल रहे होंगे, अंधेरा होते यहीं पे पहुंच जाएंगे। लो जी आ गए बिल्लियाँ, मुझे लगा आज भाग जाएंगे। मिशू कहाँ था तू, कहाँ था? तो जस्ट डिनर हो चुका है और बिल्लियाँ भी अभी कमरे में सोई हुई है। तो भाई आज हो रहा है बहुत ज़्यादा ठंडा, मतलब आठ बजे हम डिनर कर दे रहे हैं और आग भी बंद हो चुकी थी। तो भाई किचन में क्या ही बैठना है, ठंडा आजकल इतना हो रहा है कि भाई क्या बताऊं। एक कंबल है ये, एक कंबल ये है और एक कंबल ये है मोटी, फिर उसके अंदर एक रजाई, ये रजाई कंबल फिर कंबल, उसके बावजूद भी भाई ठंडा लगता ही है। सुबह सुबह लगभग तीन चार बजे के बाद ज़्यादा ठंडा लगता है। अभी तो चलो जैसे तैसे सो जाते हैं। तो मतलब ठंड बढ़ती जा रही है, भले दिन बड़े होने स्टार्ट हो चुके, धूप ज़्यादा लग रही, पर वो बहुत कोरी ठंड है आजकल, फील हो रहा है, महसूस हो रहा है। और सभी जगह का यही हाल है, शहरों में भी यही है, धुंध कोहरा पड़ा हुआ है, और पहाड़ों में भी कहीं कहीं पे मतलब पूरा धुंध लगा हुआ है, क्योंकि कई पहाड़ी जग, जली होगी तो भाई वो आ, पूरी जगह फैल जाता है धुआं। जनवरी भी निकलने वाला है आधा आधा, और अभी तक मतलब ना बारिश ने दस्तक दी ना उस तरीके से बारिश के कोई आसार हैं, बट उम्मीद करते हैं भाई जल्द से जल्दी हो। ऐसे में अगर बर्फ़ टाइम पे ना पड़े तो दिक्कत होती है यात्रा के टाइम पे। मतलब अप्रैल मई में अगर shri hemkund sahib बर्फ़ पड़ रही है, वो बर्फ़ बहुत बेकार होती है, फिसलन वाली होती है और एवलांच मतलब थोड़ा सा मतलब ग्लेशियर पॉइंट बन जाता है, जिससे दिक्कत होती है यात्रा में। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जनवरी तक लग जाए या फरवरी स्टार्टिंग तक यहाँ तक पड़ जाए तो अच्छा है। बाकी shri hemkund sahib तो पड़ती रहती है अप्रैल मई तक, कोई दिक्कत नहीं, बट पक्की बर्फ़ जो होती है वो अभी पड़नी चाहिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो भाई अभी तो सोने की तैयारी करते हैं क्योंकि आजकल स्टडी ज़ोरों शोरों पे है, बच्चों को भी पढ़ा रहा हूँ मैं और ज़्यादा टहलना वहलना नहीं हो पा रहा है। अब देखो थोड़ी ठंडी निकलती है, गर्मी आती है तो फिर थोड़ा निकलेंगे इधर से उधर ट्रैवलिंग पे या कहीं ना कहीं छोटे मोटे ट्रिप करेंगे। तो फिलहाल अभी यही है। बाकी govind dham जाने की बातें कह रहे थे बहुत सारे लोग, तो देखो भाई मैं अभी गया था रिसेंटली, बर्फ़ थी नहीं तो उतना आ, फिर अभी आ, प्लानिंग नहीं हो पा रही है, कोई दोस्त लोग नहीं मिल रहे हैं। जब होगी प्लानिंग तो जाएंगे, बट मेरा प्लानिंग है कि बर्फ़ के टाइम पे जाऊं क्योंकि चलना फिरना अभी ज़्यादा नहीं हो पा रहा है, बैक पेन है आप समझ सकते हैं, और इस साल मैं ज़्यादा अप डाउन नहीं कर सकता हूँ। एक बार रह गया रह गया क्योंकि बहुत प्रेशर बॉडी पे <laughs> पड़ गया था इस बार अप डाउन करते हुए, shri hemkund sahib से नीचे पुलना से इधर उधर एक एक दिन में मतलब बहुत परेशानियां हो रही थी। तो ये सिस्टम है। तो बाकी बर्फ़ पड़ेगी तो एक दिन जाएंगे और हो सके तो एक दिन हम वहीं रहेंगे govind dham, क्योंकि देख रेख करनी होती है, भालू ने नुकसान कैसे किया हुआ आपने देखा था। तो ऐसा सिस्टम है। बाकी उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all, bye दोस्तों।